गाइज, अगर आप लोग भी एक महीने में अपना 10 किलो वजन घटाना चाहते हैं तो उसके लिए बस मेरी बताई हुई आज की ये 3 आदतें अपनी रोज़ाना की ज़िंदगी में शामिल कर लीजिए और फिर देखिए इसका मैजिक। ये इतना इफेक्टली आपके बॉडी के अंदर चेंजेस लेकर आएगा, इनफैक्ट आप 10 किलो से भी ज़्यादा वेट लूज़ कर पाएंगे और वो भी बहुत जल्दी, और आपके अंदर इतना विजिबल रिजल्ट दिखेगा कि आप खुद देखकर हैरान हो जाएंगे। लेकिन उससे पहले आपसे कुछ सवाल करना चाहूँगी, क्या आप लोग भी एक्सरसाइज कर करके थक चुके हैं? हर तरह के डाइट प्लान फॉलो करके थक चुके हैं? आपका वज़न पूरे बॉडी का बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है या फिर आपका पेट ही बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ आ रहा है? इसके साथ अगर आपकी भी डिलीवरी हुई है, वो भी ऑपरेशन से, तो उसके बाद जो आपका पेट लटक गया है वो कम होने का नाम नहीं ले रहा। अगर आप ये सारी प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं तो आज का वीडियो आप लोगों के लिए बहुत इफेक्टिव है, क्योंकि आप लोगों का मेरे पास मेल आता है कि दी हम बहुत टाइम से एक्सरसाइज कर रहे थे, डाइट प्लान फॉलो कर रहे थे, लेकिन पहले तो हमारा वज़न 7-8 किलो कम हो गया, लेकिन फिर अचानक से कम होना बंद हो गया है, वहीं का वहीं स्टॉप हो गया है, कम होने का नाम नहीं ले रहा। और हम बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज करते हैं, घंटों जिम में रहते हैं, घर पर भी बहुत एक्सरसाइज करते हैं, लेकिन फिर भी हमारे बॉडी शेप हमें मिल नहीं पा रही, वो 100% रिजल्ट नहीं मिल पा रहा जो हम चाहते हैं। लेकिन अगर मैं आपको इस वीडियो में प्रॉमिस करूं कि आज की मेरी बताई हुई ये 3 आदतें आपको वो प्रॉपर 100% वाला रिजल्ट देंगी, तो आप क्या कहेंगे? क्योंकि आज मैं इस वीडियो में शेयर करने वाली हूँ वो छोटी छोटी बातें जिनको हमें पता तो होता है लेकिन हम उसको बहुत जल्दी इग्नोर करते हैं और सोचते हैं यार हम डाइट प्लान फॉलो कर रहे हैं, एक्सरसाइज कर रहे हैं, तो इन छोटी आदतों को अगर फॉलो नहीं करेंगे तो क्या फ़र्क पड़ेगा। लेकिन मैं आपसे बोलती हूँ कि फ़र्क पड़ता है और बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है, और वही 100% रिजल्ट आपको नहीं मिल पाता। तो क्या है वो आदतें जिनको हमें अपनी रोज़ाना ज़िंदगी में शामिल करना है, उसको जानने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर वीडियो इतना ज़्यादा पसंद आ रहा है तो लाइक ज़रूर करिए और शेयर जमकर करिएगा। तो बढ़ते हैं अपनी पहली आदत की तरफ। तो मैं बात करने वाली हूँ पहली उस आदत की। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, रोज़ाना अपने मॉर्निंग जब रूटीन होता है वर्कआउट करते हैं अच्छे से और हेल्दी डाइट भी लेके जाते हैं कि भैया हम डाइटिंग पर हैं, थोड़ा सा फूड लेके जाएंगे, प्रॉपर हर चीज़ फॉलो करते हैं, ठीक है। मॉर्निंग में उन्होंने सोचा कि मैंने इतना वर्कआउट करा, अब पूरा दिन वो क्या करते हैं, उनका सिटिंग जॉब है, बैठे रहते हैं, खाना खाते हैं, उसके बाद फिर बैठे हुए हैं, तो चलने का कोई भी प्रोसेस उनकी लाइफ में नहीं होता। फिर डिनर जो होता है, डिनर करने के बाद क्या करते हैं, वो थके होते हैं पूरा दिन का काम करके और सीधा बिस्तर पे जाके लेट जाते हैं। तो ऐसे में क्या हुआ, जो आपकी सुबह की मेहनत थी ना उस पर भी पानी फिर गया, क्योंकि आपने जो दिन में खाया उसके बाद आप बैठे रहे, जो आप रात को खाना खाया उसके बाद आप सोने चले गए, क्योंकि आपका जेन्युइन रीज़न है, आप बहुत ज़्यादा थके हुए हैं, है ना, तो आपके अंदर हिम्मत नहीं है, स्टेमिना नहीं है। तो ऐसे में सबसे ज़्यादा क्या करता है आपकी इफेक्ट, सबसे पहले आपका पेट करता है। जो पेट होता है वो बहुत ज़्यादा बढ़ना शुरू हो जाता है। आप सारा वर्कआउट तो करते हैं, बॉडी तो रिड्यूस होता है, फेस भी कम हो जाता है, लेकिन पेट है कि वो और ज़्यादा बढ़ने लगता है आपकी इसी आदत की वजह से। तो बस आपने थोड़ा सा चेंज करना है। आपने जैसे ऑफिस में सिटिंग जॉब भी है तो अगर आपको 1 घंटे का लंच टाइम है तो आप हाफ एन आवर में खाना फिनिश करके आप अपने कॉरिडोर में या जहाँ भी थोड़ा सा ऑफिस का स्पेस है वहाँ पे वॉक कर लें, या ऑफिस की जो टेरेस है वहाँ पे वॉक कर लें। या अगर आप घर में रहती हैं, बच्चों के साथ बिजी हैं, तो बच्चों को सुलाकर उसके बाद आप वॉक करना स्टार्ट कर दीजिए। तो मतलब अपने शेड्यूल में से आपको वॉकिंग टाइम बढ़ाना है, क्योंकि एक चलना एक ऐसी चीज़ है जो आपके पूरे बॉडी में जान रखता है, एक्टिव रखता है और आपके वेट लॉस में हेल्प करता है। ठीक है, तो आपको वॉक करना है। खाना खाने के बाद आप वज्र आसन में बैठ सकते हैं और उसके 15 मिनट बाद आप वॉक करें, आधे घंटे की करें लेकिन ज़रूर करें, क्योंकि अगर आप इतना टाइम भी वॉक करेंगे ना तो आपके अंदर बहुत चेंजेस नज़र आना स्टार्ट हो जाएंगे। स्पेशली जो आपका बेली फैट है ना वो रिड्यूस हो जाएगा। अब दूसरी आदत हमें अपने डेली रूटीन में क्या शामिल करनी है, हमें खाना है प्रॉपर खाना। बहुत सारे लोग क्या खुश होते हैं कि यार मैं तो एक्सरसाइज करता हूँ, मैं तो डाइट फॉलो कर रहा हूँ, देख मैं सुबह भी कुछ नहीं खा कर आया, अपनी टोर मारते हैं फ्रेंड सर्कल में बैठकर कि मैंने मॉर्निंग में भी बहुत अनहेल्दी नहीं खाया, थोड़ा सा खा के आया हूँ और टिफ़िन में भी कितना हेल्दी फूड मैंने साथ में कैरी करा है। लेकिन वो आपका थोड़ा सा जो खाना होता है ना वो आपको कुछ टाइम तो एक्टिव रखता है, लेकिन जब शाम होते होते आ जाती है ना तो आपके अंदर बॉडी के अंदर बिल्कुल एनर्जी ख़त्म हो जाती है, क्योंकि आपने अपनी टोर में बहुत कम खाना खाया, आपकी बॉडी को ज़्यादा रिक्वायरमेंट थी, आपने पूरा उसमें अब यूटिलाइज़ भी किया, आपने एक्सरसाइज करी, ऑफिस का काम किया, तो आपकी बॉडी जो है पूरा एनर्जी तो यूज़ कर रही है, तो उससे आपको इंटेक कुछ नहीं करा। उस टाइम पे क्या होता है, जब आपकी बॉडी बिल्कुल जवाब दे जाती है तो आप किसी को बोलते हैं या फटाफट से फ़ोन देखते हैं, और जो भी चीज़ अनहेल्दी भी आपके सामने आती है ना, बस आप सोचते हैं इसको खाऊं और जो मेरी बॉडी एकदम से लो फील कर रही है ना, मैं एनर्जेटिक फील कर पाऊँ, क्योंकि आपकी बॉडी बिल्कुल जान खत्म हो जाती है। तो आप उस स्टेज पर अपनी बॉडी को बिल्कुल मत लाएँ, बल्कि आप पूरा दिन खाएँ लेकिन हेल्दी फूड खाएँ और थोड़ा सा गैप मेंटेन करें। 3 टाइम का खाना तीनों टाइम खाएँ। बहुत लोग ब्रेकफास्ट मिस करते हैं, लंच बहुत हैवी करते हैं और फिर डिनर बहुत हैवी कर लेते हैं। तो ब्रेकफास्ट कभी मिस ना करें, क्योंकि अगर आप ब्रेकफास्ट करेंगे तभी आपके पूरा दिन काम करने की एनर्जी रहेगी। तो गैप मेंटेन करें, हेल्दी फूड खाएं, तो उससे क्या होगा, आपका बॉडी वेट भी मेंटेन रहेगा और आप जंक फूड खाने से भी बचेंगे। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगी ना कम खाएं और ना ही ज़्यादा खाएं। तो ये दूसरी अच्छी आदत को ज़रूर अपने डेली रूटीन में शामिल करें। अब बढ़ते हैं अपनी तीसरी आदत की तरफ जो हमें अपने रोज़ाना ज़िंदगी में शामिल करनी है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, बहुत सारे लोगों की आदतें होती हैं, रिवाज होता है कि उनका ना जैसे टाइम भी हो वो 7 बजे घर पर भी आ गए, लेकिन उनके घर में जो होता है डिनर बहुत लेट बनता है, या फिर वो घर के पहले और काम करते रहते हैं, गप्पे मारते हैं, लेकिन डिनर जो करते हैं वो 10-11 बजे करते हैं। तो अगर आप 10-11 बजे करेंगे और सुबह आपकी जॉब टाइमिंग होगा तो बट ऑब्वियस है खाना खाने के बाद आप सीधा बिस्तरा पकड़ेंगे, बिस्तर पर लेट जाएंगे। तो इन आदतों को अगर आप चेंज करेंगे और डिनर टाइम को थोड़ा सा पहले करेंगे, यानी 7 से 8 के बीच में आप फिक्स कर लें कि मुझे डिनर करना है और सोने से 2 घंटा पहले खाना है और खाने के बाद घूमना भी है, तो अगर आप इन चीज़ों को शामिल करेंगे तो आप नोटिस करेंगे कि जो आपका बेली फैट एकदम से बढ़ता जा रहा था वो बहुत ज़्यादा कंट्रोल में आ चुका है।
इसके साथ साथ उन लोगों के लिए भी ऑप्शन लेकर आई हूँ जो ये कहते हैं कि उनका शेड्यूल बहुत टाइट है और वो 10-11 बजे घर आते हैं, तो ऐसे में उनको सोना भी होता है क्योंकि वो पूरा दिन थक चुके होते हैं। आपकी बात बिल्कुल जेन्युइन है। तो ऐसे टाइम में आपको क्या करना है, अपना लंच और ब्रेकफास्ट हैवी रखना है ताकि आपका जो भूख है वो कंट्रोल में रहे। अनहेल्दी फूड को नहीं खाना, हेल्दी फूड आपने इंटेक करना है। आपने जब 10 बजे के बाद आप डिनर कर रहे हैं तो रोटी और चावल बिल्कुल भी नहीं खाने, बिल्कुल इंटेक उसका बंद करना है। उसकी जगह पे आप ज़्यादा कटोरी भर के दाल पी सकते हैं या सब्जी की खा सकते हैं या फिर आप सैलड की प्लेट इंटेक कर सकते हैं या उसके साथ में आप गर्म दूध पी के सो सकते हैं। तो इससे क्या होगा, आप जब लेट खाना भी खाएंगे तो आपने इतना हल्का खाना खाया जो आपको ईजिली पच जाएगा और आपका जो बेली फैट और पूरा ओवरऑल बॉडी फैट वो कंट्रोल में आना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये थी वो आदतें जो आपको 101% रिजल्ट देंगी। जो आपकी लाइफ में 100% वाला प्रॉब्लम था ना कि वेट रिड्यूस नहीं हो रहा, तो डेफिनेटली ये आदतें आपकी हर तरह से वेट लॉस जर्नी में बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगी। तो ऐसे ही हमेशा कुछ नया देखना चाहते हैं तो बस मुझे ऐसे ही प्यार देते रहे। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए जोश के साथ और कुछ नई एक्सरसाइजेस के साथ। Bye, take care and stay healthy.